भगवान अच्छे लोगों की ही परीच्षा क्यों लेते हैं? नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर आज हम आपको एक ऐसे गहरे सच के बारे में बताएंगे जिसको आप भी समझ जाएंगे कि भगवान हमें कष्ट क्यों देता है? इसके पीछे क्या कारण है? इन सभी बातों से आप सीख पाएंगे कि इश्वर जो भी करता है हमारे अच्छे के लिए ही करता है तो विडियो को ध्यान से और अंत तक जरूर सुने और सच्ची दिल से कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखे तो आईए जानते हैं कि भगवान हमारी परीक्षा क्यों लेते हैं? दोस्तों इश्वर द्वारा किये गए परीक्षनों की अवधार्णा लंबे समय से दुनिया भर के धर्म शास्त्रियों और विश्वासियों को परिशान करती रही है कई धर्म इस विचार पर जोर देते हैं कि भगवान अपने अनुयाईयों की परीक्षा लेते हैं और इससे सवाल उठता है भगवान हमारी परीक्षा क्यों लेते हैं? हाला कि विशिष्ट कारण किसी की धार्मिक मान्यताओं के आधार पर भिन हो सकते हैं विश्वास को मजबूत करना एक आमधारना यह है कि भगवान हमारे विश्वास को मजबूत करने के लिए हमारी परीक्षा लेते हैं चुनौतियों का सामना करके व्यक्तियों को इश्वर में अपना विश्वास बढ़ाने और बढ़ाने का अफसर मिलता है जिससे उनका आध्यात्मिक संबंध गहरा होता है चरित्र व्रिध्धि भगवान हमारे चरित्र को निखारने के लिए हमारी परीक्षा भी ले सकते हैं परीक्षन और क्लेश छिपी हुई शक्तियों को सामने ला सकते हैं और धैरियत लचीलापन और करुणा जैसे गुनों में सुधार कर सकते हैं जिससे व्यक्ति स्वयं का बहतर संसकरन बन सकते हैं विनमर्ता सिखाना इश्वर द्वारा परीक्षन विनमर्ता के पाठ के रूप में काम कर सकते हैं जब कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है तो व्यक्तियों को उनकी सीमाओं की याद आती है और वे विन्मर्ता की भावना को बढ़ावा देते हुए भगवान के मार्क गर्शन और अनुग्रह पर भरोसा करने की आवश्चक्ता को पहचानते हैं द्रेड़ता का विकास करना द्रेड़ता एक ऐसा गुन है जो अक्सर कठिन परिस्थितियों में विक्सित होता है भगवान के परीक्षन विश्वासियों को कठिनाईयों को सहन करने की चुनौती देते हैं उन्हें अपने लक्षियों को प्राप्त करने में द्रेड़ता और द्रेड़ संकल्प का महत्व सिखाते हैं अशुद्धिया दूर करना जिस प्रकार आग सोने को शुद्ध करती है उसी प्रकार कुछ विश्वासियों का तर्क है कि भगवान हमारे भीतर की अशुद्धियों को खत्म करने के लिए हमारी परीक्षणों के माध्यम से किसी की कमजोरिया और खामिया स्पष्ठ हो जाती है जिससे व्यक्ति, परिशकार और आध्यात्मिक विकास प्राप्त करने में सक्षम हो जाता है हमारी आग्याकारिता का परीक्षण इश्वर हमारी आग्याकारिता और वफादारी का मूल्यांकन करने के लिए हमारी परीक्षण ले सकता है हमें विभिन परीक्षणों के माध्यम से डाल कर वह अपनी आज्याओं का पालन करने और हमारी भक्ती में दृढ रहने के लिए हमारी प्रतिबधता निर्धारित करना चाहता है ज्यान सिखाना परीक्षणों के माध्यम से भगवान अपने अनुयाईयों को ज्ञान प्रदान करते हैं चुनौतिया अक्सर मूल्यवान जीवन पाठों के साथ आती है जो व्यक्तियों को स्वय दूसरों और परमात्मा की गहरी समझ प्राप्त करने के लिए प्रोचसाहित करती है बड़ी जिम्मेदारियों के लिए तैयारी कुछ लोगों का मानना है कि ईश्वर हमें भविष्य की जिम्मेदारियों के लिए तैयार करने के लिए हमारी परीक्षा लेता है चुनोती पूर्ण परिस्थितियों में हमारी ख्षमताओं और चरित्र की जाच करके भगवान व्यक्तियों को नेत्रित्व की भूमिकाओं के लिए तैयार करते हैं जिससे वे दूसरों पर सकारात्मत प्रभाव डाल सकें रिष्टों को मजबूत बनाना इश्वर के परीक्षन विश्वासियों के बीच संबंधों को मजबूत करने का भी काम कर सकते हैं एक साथ परीक्षनों का सामना करते समय व्यक्तियों को अकसर अपने समुदाय से सांत्वना, समर्थन और प्रोथसाहन मिलता है जिससे प्रेम और करुणा के बंधन को बढ़ावा मिलता है अपनी वफादारी साबित करना परमेश्वर अपनी वफादारी साबित करने के लिए हमारी परीक्षा ले सकता है परीक्षणों के माध्यम से विश्वासियों को भगवान के चमतकारों, प्रावधानों और अटूट समर्थन को प्रत्यक्ष रूप से देखने का अफसर मिलता है जिससे उनका विश्वास और भक्ती मजबूत होती है दोस्तों, जबकि इश्वर द्वारा हमारी परीक्षा लेने के कारण व्याख्या के लिए खुले है और विभिन धर्मों में अलग-अलग हो सकते है उपरोक्त स्पष्टी करण इश्वरिय परीक्षाओं के पीछे के संभावित उद्देश्यों के बारे में जानकारी प्रदान करते है चाहे वह विश्वास को मजबूत करना हो, चरित्र को बढ़ाना हो या ज्यान सिखाना हो विश्वासियों को यह जानकर सांत्वना मिल सकती है कि इश्वर की ओर से परीक्षन, व्यक्तिगत विकास, आध्यात्मिक विकास और परमात्मा के साथ घनिष्ट संबंध लाने के लिए होते हैं तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आपको विडियो पसंद आया होगा और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद